तो दोस्तों, आज हो गई है 6 जनवरी और जो बड़ी खबरें हैं, मुख्य समाचार हैं, एक एक करके चलेंगे। तमाम बेहद बड़ी अपडेट्स आप तक आगे इसी video के माध्यम से पहुंचाएँगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी video में बने रहिएगा। तो वहीं दोस्तों, खबरों की तरफ चलने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा निवेदन है कि अगर आप लोग भी आगामी यूपी विधानसभा चुनाव में सत्ता परिवर्तन की लहर को देखते हैं और बीजेपी की करारी हार होते हुए देखते हैं तो अभी इस video को लाइक कीजिएगा, चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा दोस्तों, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा जय हिंद जय भारत। दरअसल दोस्तों, पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें। बड़ी खबर दोस्तों सामने निकल के आ रही है। पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने इस बात से इनकार किया है कि पंजाब में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में सेंध लगी है। आप लोगों को बताते चलें, पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने इस बात को यहां पर खारिज किया है कि पीएम मोदी की सुरक्षा में सेंध लगी है। इसके साथ ही उनका आगे कहना है कि कार्यक्रम के लिए सत्तर हजार कुर्सियां लगाई गई थी, लेकिन वहां पर सात सौ लोग ही आए थे, जिस कारण इस यहां पर रैली को रद्द किया गया है। और इसके साथ ही सीएम चन्नी ने आगे कहा है कि pmmodi का रूट अचानक बदला गया और वहां से गुजरा जहां पर किसान पहले से ही धरना प्रदर्शन या कह लीजिए विरोध कर रहे थे। और इसके साथ ही सीएम चन्नी का कहना है कि हम किसानों पर गोली नहीं चलवा सकते हैं। और वहीं इसके साथ ही pmmodi की सुरक्षा की चूक के मामले में कांग्रेस ने यहां पर पलटवार किया है और कहा है कि पीएम की रैली इसलिए रद्द की गई क्योंकि वहां पर भीड़ ही नहीं थी और भाजपा को एक ना एक बहाना चाहिए था और भाजपा ने बहाना ढूंढ लिया। ये यहां पर CongressParty ने घेरा है। इस पूरे मामले को लेकर के pmmodi को एक और बड़ी खबर बताते चलें। कोरोना के दौर में थमेगा रैलियों का शोर, बढ़ते संक्रमण के बीच चुनाव आयोग लगा सकता है जनसभा और रोड शो पर ब्रेक। आप लोगों को बताते चलें दोस्तों, पांच राज्यों में चुनावी तारीखों के ऐलान के साथ ही केंद्रीय चुनाव आयोग बड़ी जनसभाओं और रोड शो पर रोक लगाने पर भी विचार कर रहा है। केंद्रीय चुनाव आयोग में हुई बैठक में इस मुद्दे पर भी चर्चा हुई है और मुमकिन है कि चुनावों की तारीखों के ऐलान के साथ ही चुनाव आयोग इससे जुड़े फैसले का भी यहाँ पर ऐलान कर दे। एक तरफ देश में कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ रोजाना हजारों लाखों की भीड़ वाली रैलियों की तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं। तमाम राजनीतिक दल कोरोना के बढ़ते संक्रमण के बीच भी लगातार ऐसी रैलियां कर रहे हैं, बिना इस बात की परवाह किए कि ये चुनावी रैलियां कोरोना के सुपर स्प्रेडर का माध्यम बन रही हैं। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि चुनाव आयोग बड़ा फैसला ले सकता है और पांच चुनावी राज्यों में प्रचार रैली और रोड शो को प्रतिबंधित कर सकता है यहाँ पर चुनाव आयोग। एक और बड़ी खबर बताते चलें, ये बेईमानी से जीत सकते हैं, ईमानदारी से बिल्कुल भी नहीं, बीजेपी पर बोले हैं RakeshTikait. आप लोगों को दोस्तों बताते चलें, उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव में ज़्यादा वक्त नहीं रह गया है। ऐसे में सभी राजनीतिक पार्टियां अपनी-अपनी तैयारियों में लगी हुई हैं। इससे इतर किसान नेता RakeshTikait को लेकर के भी लगातार यह खबरें आ रही थीं कि वह राजनीति में अपना हाथ आजमा सकते हैं, लेकिन उन्होंने खुद इस बात को सिरे से खारिज कर दिया है।
इसके साथ ही उन्होंने यह भी साफ कर दिया है कि वह किसी भी पार्टी का समर्थन किसी भी कीमत पर नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ पर वह यूपी के चुनाव में भाजपा का विरोध जरूर करेंगे और उसके खिलाफ यहाँ पर प्रचार भी करेंगे। दरअसल दोस्तों आप लोगों को बताते चलें, एक इंटरव्यू में किसान नेता RakeshTikait से न्यूज एंकर ने सवाल किया कि यूपी में होने वाले 2022 के विधानसभा चुनाव में कौन जीत रहा है। इसका जवाब देते हुए RakeshTikait ने भाजपा पर तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि इनको कोई वोट नहीं दे रहा है, जीतने का तो खैर पता नहीं, क्योंकि बेईमानी से भी जीता जा सकता है, ईमानदारी से तो जीतने वाले ये है नहीं। ये यहाँ पर दोस्तों RakeshTikait ने बीजेपी को घेरा है और कहा है कि यूपी के आगामी विधानसभा चुनाव में भाजपा बड़े स्तर पर बेईमानी कर सकती है और यहाँ पर वोटों के साथ हेरफेर कर सकती है बीजेपी। ये यहाँ पर कहना है टिकैत का। एक और बड़ी अपडेट आप लोगों को बताते चलें, यूपी चुनाव से पहले बीजेपी को लगा है बड़ा झटका। प्रवक्ता समेत बीजेपी के दो दिग्गज नेता samajwadi party में हुए हैं शामिल। akhilesh yadav ने किया है स्वागत। आप लोगों को बताते चलें, यूपी में जल्द होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर के नेताओं का एक पार्टी छोड़ करके दूसरी पार्टी ज्वाइन करने का सिलसिला लगातार जारी है। इसी क्रम में भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता जयप्रकाश पांडे और अनुसूचित मोर्चा के प्रदेश महामंत्री अशोक कुमार वर्मा samajwadi party में शामिल हो गए हैं। दोनों ही नेताओं को सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav ने पार्टी ज्वाइन कराई है और उनका स्वागत किया है सपा में। गौरतलब है कि इससे पहले बहराइच के नानापारा से बीजेपी विधायक माधुरी वर्मा और बहुजन समाज पार्टी के पूर्व सांसद राकेश पांडे सहित अन्य दलों के नेताओं ने भी samajwadi party ज्वाइन कर ली। ये यहाँ पर बड़ी खबर है दोस्तों। एक एक करके यहाँ पर बीजेपी, बीएसपी और कांग्रेस के कई नेता यहाँ पर samajwadi party ज्वाइन कर रहे हैं। एक और बड़ी खबर बताते चलें, CongressParty ने लिया है विधानसभा चुनावों को लेकर के बड़ा फैसला। कांग्रेस ने रद्द की हैं चुनावी रैलियां। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, CongressParty ने कोरोना के कहर के चलते बड़ा फैसला लेते हुए यूपी सहित सभी चुनावी राज्यों में बड़ी रैलियों को यहां पर टाल दिया है। पार्टी ने कोरोना के बढ़ते मामलों के मद्देनजर राज्य में अपनी लड़की हूं लड़ सकती हूं मैराथन को भी स्थगित कर दिया है। और वहीं CongressParty के इस फैसले के बाद यहां पर कई अन्य पार्टियों पर भी दबाव बढ़ गया है कि वह लोग भी अपनी चुनावी रैलियों को रद्द करें या फिर कुछ समय के लिए टालें, क्योंकि इस समय देश में कोरोना की स्थिति काफ़ी यहां पर विकट हो चली है। और वहीं सूत्रों के अनुसार भी खबर सामने निकल के आ रही है कि चुनावी रैलियों और रोड शो पर चुनाव आयोग यहां पर प्रतिबंध लगा सकता है। उससे पहले CongressParty ने खुद ही रैलियों को रद्द कर दिया है। एक और बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, शिक्षक भर्ती की मांग कर रहे युवाओं के समर्थन में उतरे हैं akhilesh yadav, कहा निर्दयी भाजपा सरकार के आगे अब और हाथ ना जोड़ें युवा। आप लोगों को बताते चलें, यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री और सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav ने चुनाव से पहले नई शिक्षक भर्ती की मांग कर रहे युवाओं के समर्थन में बड़ा बयान दिया है। akhilesh yadav ने yogi सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि नई शिक्षक भर्ती की मांग कर रहे बेरोजगार युवाओं से हमारा आग्रह है कि वो निर्दयी भाजपा सरकार के आगे अब और हाथ ना जोड़ें, ना ही उनकी लाठी और उत्पीड़न का शिकार हों। उन्होंने बेरोजगार युवाओं को भरोसा देते हुए कहा है कि हम आपके साथ हैं, आपके सहयोग से जब हम हर बूथ जीत करके आएंगे तो सभी लंबित भर्तियों को पूरा करेंगे। ये यहाँ पर akhilesh yadav का बड़ा बयान सामने निकल के आया है और yogi सरकार को घेरा है बेरोजगारी के मुद्दे पर। एक और बड़ी खबर बताते चलें, कैग ने खट्टर सरकार के वित्तीय प्रबंधन पर एक बार फिर से उठाए हैं गंभीर सवाल। राज्य के खजाने को लगा है एक हजार करोड़ का चूना। जी हां दोस्तों, एक बार फिर हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की सरकार के वित्तीय कुप्रबंधन और अक्षमताओं को लेकर के गंभीर सवाल खड़े हुए हैं, जिसकी वजह से सरकार को एक हजार करोड़ से अधिक का नुकसान यहां पर हुआ है। चिकित्सा विभाग से लेकर के खाद्य, नागरिक आपूर्ति और उपभोक्ता मामले, खेल और युवा कार्यक्रम, नगर और ग्राम आयोजन, राज्य औद्योगिक और मूलभूत संरचना विकास और हरियाणा कृषि उद्योग निगम तक हर विभाग में हुई वित्तीय कुप्रबंधन की एक लंबी फहरिस्त है। और वहीं कैग ने आगे कहा है कि सरकार के वित्तीय प्रबंधन में खामियों के चलते राज्य के खजाने को ग्यारह सौ से भी अधिक करोड़ का चूना लगा है। यह पहली बार नहीं है कि कैग ने खट्टर सरकार की वित्तीय कार्यशैली पर गंभीर सवाल उठाए हैं। यहाँ पर ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की सभी बड़ी खबरें थी जो हमने आप लोगों तक पहुंचाई हैं U&V TV के माध्यम से। अगर आप लोगों को ये video पसंद आया हो तो इस video को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस video को शेयर कीजिएगा ताकि आप सभी के दोस्त भी इन मुख्य समाचारों को जान सकें। video देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।